हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel electronics puzzle. दोस्तों आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं कि transistor को हम switch की तरह यूज क्यों करते हैं और इसके एडवांटेजेस क्या है मैकेनिकल switch के ऊपर, हम मैकेनिकल switch के ऊपर इसको क्यों प्रेफर करते हैं। और मैं इस वीडियो में आपको 2-3 सर्किट डिजाइन करके दिखाऊंगा ताकि आप अच्छे तरीके से समझ जाएं कि transistor का switch की तरह यूज क्यों करते हैं, इसकी एप्लीकेशंस क्या है, इसको माइक्रो कंट्रोलर के साथ कनेक्ट करके कैसे ऑपरेट करते हैं हाई पावर लोड्स को ऑपरेट करने के लिए। तो पूरी डिटेल में बात करेंगे, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों transistor का एक ज़बरदस्त फंडामेंटल फीचर होता है कि ये इलेक्ट्रिकली कंट्रोल्ड switch की तरह काम करता है। आप सर्किट में ऑपरेट करवाते हो transistor का यूज करके, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, अगर इलेक्ट्रॉनिक्स एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स की दुनिया की बात करें तो हम transistor को बेसिकली ना switch की तरह यूज करते हैं और हाई पावर लोड ऑपरेट करने के लिए हम इसका बेसिकली यूज करते हैं। इसमें क्या होता है कि हम very small amount of electrical current base पे देते हैं और हमें कलेक्टर के थ्रू वहाँ से हम हाई पावर लोड्स ऑपरेट करवा सकते हैं, जैसे कंट्रोल लैम्प्स हो गए, रिलेस हो गए, इवन मोटर्स हो गए, ठीक। अब फिर मैं डिजिटल वर्ल्ड के बारे में बात करता हूँ तो जो लॉजिक गेट्स वगैरह आप देखते होंगे, AND gate, NOR gate, CMOS, ये सारे जितने भी लॉजिक गेट्स होते हैं, माइक्रो कंट्रोलर्स होते हैं, आईसीज होते हैं, उन सब के अंदर ना हम क्या करते हैं, ट्रांजिस्टर्स का बहुत ज़्यादा यूज करते हैं, ठीक। उन transistor का यूज करके हम स्मॉल अमाउंट ऑफ करंट से चलने वाले आईसीज वगैरह ऑपरेट करवाते हैं, ठीक। मैं आगे आने वाले वीडियोस में आपको माइक्रो कंट्रोलर वगैरह का यूज करके transistor को ऑपरेट करना दिखाऊंगा, सिमुलेशन करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो आप बात करते हैं कि एडवांटेज क्या होता है transistor का ओवर मैकेनिकल switch, जो हम नॉर्मली मैकेनिकल switch यूज करते हैं, ठीक। तो आप एक फिजिकल switch को कितनी बार ऑपरेट करवा सकते हो, ऑन ऑफ कितनी बार करवा सकते हो, एक सेकंड में 1, 2 बार, 3 बार, ठीक है। जितना आपकी हैंड की स्पीड होगी उतने ज़्यादा आप इसको ऑपरेट करवा सकते हो। तो मैक्सिमम आप मैं कहूँ तो एक एग्जाम्पल हूँ 3 हर्ट्ज, 4 हर्ट्ज, 5 हर्ट्ज तक करवा सकते हो। और दूसरी बात यह है कि जो फिजिकल switch होता है, जो हमारा मैकेनिकल switch होता है, उसमें क्या कर सकते हो, आप ऑन करवाओगे तो फुल वोल्टेज मिलेगा, सोर्स का जो वोल्टेज होगा, ऑफ करवाओगे तो नो वोल्टेज होगा, ठीक है। लेकिन transistor के केस में क्या होगा कि आप बेस करंट जितना वेरी करोगे आपको उतना ज़्यादा transistor से करंट पास होगा, ठीक है। और एक switch की तरह काम करेगा। और सबसे बड़ी बात है ये वेरिएबल रजिस्टर की तरह भी काम करेगा। कैसे काम करेगा मैं आपको सिमुलेट करके दिखाऊंगा, ठीक है। और तीसरा जो मैं बात करता हूँ, transistor को आप ना एक switch की तरह ऑपरेट करवा सकते हो और इसको बहुत तेज़ी से आप स्विचिंग करा सकते हो, 0 हर्ट्ज टू लेके गीगा हर्ट्ज तक ऑपरेट करवा सकते हो, ठीक है। तो ये बहुत फास्ट स्विचिंग कर सकता है, डिपेंड करता है कि कौन सा आप transistor यूज करते हो। हर एक डेटा transistor की डेटा शीट में ये सारी चीज़ें मेंशन की रहती है कि कितनी फ्रीक्वेंसीज तक आप इसको स्विचिंग करा सकते हो, ठीक है। और चौथी मैं बात करता हूँ जो नॉर्मल मैकेनिकल switch होता है ना, उसमें क्या होता है ना कि अगर हाई लोड आप ऑपरेट करवाते हो तो हाई करंट फ्लो कर रही है, तो उसमें क्या होता है कि ऑन ऑफ करने की वजह से आर्किंग पैदा होती है, ठीक है। जो कि transistor के केस में बिल्कुल ऐसा नहीं होता, क्योंकि हम इसको इलेक्ट्रिकली ऑपरेट करवाते हैं तो ऑन ऑफ का कोई सीन नहीं होता, तो इसकी वजह से उसमें आर्किंग नहीं होती, ठीक। अब आर्किंग होने की वजह से क्या होता है ना कि मैकेनिकल switch की वजह से बहुत ज़्यादा नॉइज़ ऐड हो जाती है सर्किट में, जो कि हमारे आगे आने वाले डिवाइसेस, जो भी डिवाइस हम ऑपरेट करवाते हैं उसको ख़राब हो सकते हैं, जबकि transistor के केस में ऐसा नॉइज़ नहीं होता, ठीक है।
अब मैं बात करता हूँ तो जो मैकेनिकल switch होती है उसको जब ऑन ऑफ करते हैं तो डीबाउंसिंग जो बोलते हैं उसको रिंगिंग डीबाउंसिंग बोलते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है अचानक से स्पाइक वगैरह आती है और हमारे आगे ऑपरेट होने वाले डिवाइस जो होते हैं वो ख़राब हो सकते हैं, ठीक। अब transistor क्या होता है ना कि अब पांचवा मैं बात करता हूँ तो transistor को आप यूज कर सकते हैं माइक्रो कंट्रोलर के थ्रू कंट्रोल करवा के, इसको बहुत सारे एप्लीकेशन में यूज कर सकते हैं। हाई पावर लोड को आप चला सकते हैं transistor को बस ऑपरेट करवा के, ठीक है। और नॉर्मल switch को क्या होता है कि आप
switch को प्रेस करते हैं और ऑपरेट करवाते हैं, लेकिन माइक्रो कंट्रोलर में क्या है कि transistor को ऑन ऑफ करवाते हैं उसके बेस पे करंट फ्लो करवा के। तो चलिए मैं एक एग्जांपल के थ्रू आपको ये चीज़ बताता हूँ कि ये कैसे transistor को हम माइक्रो कंट्रोलर से ऑपरेट करते हैं। तो बेसिकली मैं बता देता हूँ, एक हमारे पास माइक्रो कंट्रोलर लेके आर्डिनो यूनो हो गया, ठीक है। उसमें बहुत सारी digital IO input output pins होती है, जिसकी वजह से हम सिग्नल्स देते हैं या सिग्नल लेते हैं, तो ये सारे पिन्स होती है। तो मैं बात करता हूँ तो ओपन में क्या होता है कि PWM signal होते हैं, या तो ये इनपुट 0 अप्लाई कर देंगे या तो आउटपुट 5 वोल्ट या 0 वोल्ट देंगे, ठीक है। तो PWM signal हम आपको दिखा देते हैं। ये जैसे D3, आपको D3 जो मेरा पिन है वो डायरेक्टली जो है transistor से कनेक्ट है। तो यहाँ पे क्या होता है कि जो आर्डिनो यूनो होता है ना, वो 5 वोल्ट और बहुत मिनिमम करंट डिलीवर करता है, 20 milli ampere 25 milli ampere current deliver करता है, जो कि 0.1 वाट आप कैलकुलेट करोगे इसकी पावर रेटिंग तो 0.1 वाट ये दे पाएगा, ठीक है। लेकिन हमारे जो लोड्स होते हैं वो काफ़ी हैवी लोड्स होते हैं, लाइक 100 वाट, 150 वाट, 200 वाट ऐसे लोड्स होते हैं। तो हाई पावर लोड्स जो होते हैं, जैसे LEDs हो गई, बल्ब्स हो गई, मोटर्स हो गई, उनको हम डायरेक्ट माइक्रो कंट्रोलर से ऑपरेट नहीं करवा सकते, ठीक है। अगर मान लो मैं डायरेक्टली मोटर को कनेक्ट कर देता हूँ ओपन में, सॉरी माइक्रो कंट्रोलर में, तो क्या होगा कि जो मेरा माइक्रो कंट्रोलर है ना ये ब्लोन हो जाएगा, क्योंकि हमें बहुत सारा करंट, हमारा जो मोटर है बहुत सारा करंट ड्रॉ करने लगा है, उस केस में क्या है आर्डिनो यूनो ख़राब हो जाएगा, ठीक है। तो अब मैं बात करता हूँ कि अब ये जो मेरे मोटर्स है इसको मैं माइक्रो कंट्रोलर और transistor की हेल्प से कैसे ऑपरेट कराऊंगा। तो ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा जो transistor है ना वो क्या है ना कि वो D3 pin से कनेक्ट है। D3 pin जो है PWM signal है। जब ये हाई होगा तो इसके बेस पे कुछ करंट जाएगा, ठीक है। जब ये बेस पे करंट जाएगा तो मेरा जो transistor है वो ऑन हो जाएगा, और ये 5 वोल्ट की सप्लाई से डायरेक्ट मेरा जो है मोटर कनेक्टेड है और ये मोटर जो है उस केस में ऑन हो जाएगा, ठीक है। तो ये मैं आपको दिखा सकता हूँ इसका ऑपरेशन। ये मेरा D3 और रजिस्टर इसलिए ये बेस पे लगा था कि ये जो करंट है ना, क्योंकि बेस पे बहुत मिनिमम करंट चाहिए होता है ऑपरेट कराने के लिए, तो ये बेसिकली लिमिटिंग करंट है। और ये मेरा जो डायोड है ना, ये बेसिकली आपको पता है डायोड एक डायरेक्शन में काम करता है, एक डायरेक्शन में करंट फ्लो करवाता है, ठीक है। लेकिन क्या होता है कि जैसे मोटर हम ऑफ करते हैं तो कुछ निगेटिव स्पाइक्स आती है, ठीक है। उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए हम डायोड का यूज किए ताकि हमारा transistor नहीं तो ख़राब हो जाएगा। उस केस में डायरेक्ट अचानक से हाई करंट स्पाइक आएगी तो हमारा transistor खराब हो जाएगा, उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए हम डायोड का यूज करते हैं। बेसिकली इसका डायोड का यही काम है, ठीक है। इसको फ्री व्हीलिंग डायोड भी कहते हैं, सिंपल सी लैंग्वेज में अगर बात करूँ तो फ्री व्हीलिंग डायोड कहते हैं, ठीक।
अब मैं बात करता हूँ कि अगर मैं दूसरे एग्जाम्पल की बात करता हूँ कि मुझे एक लाइट बल्ब ग्लो करानी है जिसकी रेटिंग है, मतलब हमें सप्लाई देनी 230 वोल्ट और करंट जो हमें अप्लाई करना है वो 1.5 एम्पियर का करंट हमें फ्लो करवाना है, ठीक है। मैक्सिमम रेटिंग इतनी है। अब क्या है कि अब transistor से मुझे आर्डिनो यूनो का यूज करना है, मेरे को कंट्रोलर का यूज करके मुझे ये LED glow करनी है, ठीक है। तो ये मेरे पास माइक्रो कंट्रोलर है और ये मेरे पास transistor है। अब इसको ग्लो कराना है तो क्या करूँ, मैं डायरेक्ट transistor को इससे LED से कनेक्ट कर दूँ और 230 वोल्ट अप्लाई कर दूँ? ऐसा नहीं। ऐसा करने के बाद क्या होगा ना कि ये करंट जो है 1.5 एम्पियर करंट ड्रॉ करेगा, तो उसके वजह से मेरा जो transistor है ना वो ब्लोन हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा, ठीक है। तो अब इसका तरीका क्या है, अब सोचना आपको कि इसका तरीका क्या है। अब मुझे ये transistor और माइक्रो कंट्रोलर से ही लगा के ये चीज़ को ग्लो करनी है। तो मेरे पास एक ऑप्शन आता है रिले का। मेरे पास एक यहाँ पे रिले है 12 वोल्ट 10 एम्पियर। 12 वोल्ट का मतलब ये है कि आपको 12 वोल्ट की सप्लाई देनी है, ताकि इसका जो दो पिन्स होता है, कि NO होता है, NC होता है, तो वो पिन जो है ना switch हो जाए, मतलब कनेक्ट हो जाए और उतना करंट फ्लो करना। चलिए मैं आपको सॉफ्टवेयर पे करके
मैंने यहाँ पे वो सर्किट बना लिया है जिससे मैं आपको ऑपरेट करके दिखाऊंगा। यहाँ से मैंने माइक्रो कंट्रोलर से 5 वोल्ट की सप्लाई ले ली है, ठीक है। और यहाँ पे एक मैंने सीरीज में एक switch ऐड कर रखा है ताकि मैं इसको ऑन ऑफ करवा सकूँ, ठीक है। उसके बाद मैंने एक रजिस्टर ले रखा है 330 ओम का, मेरे पास एक transistor है, ठीक है। और यहाँ पे एक रिले है और 12 वोल्ट की सप्लाई हम इसको डायरेक्ट दे रहे हैं। और यहाँ पे 230 वोल्ट और 40 हर्ट्ज की हम एक सिग्नल अप्लाई कर रखे हैं जो कि इस LED को ग्लो करने के लिए हम यूज करेंगे उस सिग्नल का जब रिले ऑन होगी, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, जैसे मैं रिले यहाँ से बेस पे इनपुट दूंगा ना, small amount of current flow करने लगेगा और मेरा जो transistor है वो ऑन हो जाएगा, ठीक। और जैसे transistor ऑन होगा 12 वोल्ट की सप्लाई से ना करंट स्टार्ट हो जाएगा फ्लो करना कलेक्टर टू इमीटर, ठीक। जैसे करंट फ्लो करेगा इंडक्टर के अक्रॉस मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगी, उस मैग्नेटिक फील्ड से फोर्स जनरेट होगा, उस फोर्स जनरेट जैसे होगा ये जो रिले का जो पिन है ना वो कनेक्ट हो जाएगा डायरेक्टली दूसरे वाले पिन से और करंट स्टार्ट हो जाएगा फ्लो करना, उसकी वजह से LED glow करने लगेगी, ठीक है। तो बेसिकली फंडा ये है कि इसके लिए पहले क्या है कि यहाँ से 12 वोल्ट का करंट फ्लो करना चाहिए, 12 वोल्ट से करंट फ्लो करेगा और जैसे ही करंट फ्लो करेगा ये जो देख रखते हो रिले जो है ना पहले NO पे था अब NC पे आएगा, कनेक्ट हो गया और ये करंट फ्लो करने लगा और करंट फ्लो करने की वजह से यहाँ पे LED जो देख रहे हो आप ग्लो करने लगी, ठीक है। तो ये बेसिक सा फंडा है, आप देख सकते हो कितनी ईजिली ऑपरेट हो गया। बेस पे मिनिमम करंट दिया, 12 वोल्ट की सप्लाई दिया रिले को ऑन होने के लिए और ये ग्लो करने लगा, ठीक। और यहाँ पे मेरे पास डायोड पहले मैंने बता रखा है कि डायोड यहाँ पे मैंने फिर ऐड कर रखा है। ये डायोड इसलिए है कि जब हम सप्लाई ऑफ करेंगे ना तो इंडक्टर में क्या है ना कि जो एनर्जी स्टोर होती है मैग्नेटिक फील्ड में, वो मैग्नेटिक फील्ड निगेटिव स्पाइस के थ्रू डिस्चार्ज होने को उसको पाथ चाहिए होता है। लेकिन अगर हम डायोड नहीं ऐड करते हैं तो ये मेरे transistor को ख़राब कर देगी, ठीक है। और डायोड का पता है कि ये
एक ही डायरेक्शन में करंट फ्लो करता है। तो जैसे रिवर्स स्पाइक आएगी
डायोड के थ्रू शॉर्ट हो जाएगी, ठीक है। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे मैं इसको transistor को ऑफ करूँगा आपको दिखाऊंगा कैसे ऑपरेट करें। यहाँ पे देख सकते हो जो इंडक्टर है ना वो उसका करंट जो है डायोड के थ्रू फ्लो कर गया, ठीक है। ये शॉर्ट हो गया, खत्म हो गई, इसकी एनर्जी जो भी थी स्टोरी खत्म हो गई और रिले ऑफ हो गया, ठीक।
अब दूसरा एग्जांपल के बारे में मैं बात करूंगा तो मेरे पास एक सर्किट है, फायर वार्निंग सर्किट, ठीक है। तो इस सर्किट में क्या है ना कि हम एलईडी को ग्लो करेंगे, ठीक है, और एलईडी को ग्लो करेंगे बेस करंट को वेरी करके। और वेरी करने के लिए मैंने यहाँ पे एक स्पेशल टाइप का कंपोनेंट यूज किया है जो कि थर्मिस्टर है। तो बेसिकली थर्मिस्टर क्या होता है, टेम्परेचर डिपेंडेंट रेजिस्टेंस वेरिएशन होता है, ठीक है। जैसे जैसे टेम्परेचर आप बढ़ाओगे घटाओगे रेजिस्टेंस की जो वैल्यू है ना वो बढ़ती जाएगी। तो ये बेसिकली टेम्परेचर डिपेंडेंट होता है कि आप कितना ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ा रहे हो घटा रहे हो उसके हिसाब से इसकी वैल्यू चेंज होती है। अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो इस रेजिस्टेंस की वैल्यू जो है कम होती जाएगी, अगर रेजिस्टेंस आप टेम्परेचर कम करोगे तो रेजिस्टेंस की वैल्यू बढ़ेगी, ठीक है। तो चलिए मैं सर्किट को आपको ऑपरेट करके दिखाता हूँ कि कैसे काम करता है, ठीक। तो बेसिकली क्या है कि मेरे पास एक यहाँ पे थर्मिस्टर मैंने लगा रखा है, दो रजिस्टर्स मैंने एक रजिस्टर लगा रखा है, transistor है मेरे पास और एक कलेक्टर पे transistor है, मैंने एलईडी लगा रखा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने एक पोटेंशियल डिवाइडर बनाया है सर्किट, एक 60 ओम का रजिस्टर और एक मेरे पास थर्मिस्टर है, इन दोनों को मिला के मैंने एक वोल्टेज डिवाइडर की सर्किट बनाई है, ठीक है। अब जैसे जैसे मैं इसका टेम्परेचर बढ़ाऊंगा तो इसकी रेजिस्टेंस की वैल्यू कम होगी, अगर मैं टेम्परेचर कम करूंगा तो रेजिस्टेंस की वैल्यू ज़्यादा होगी। मैं रूम टेम्परेचर की बात करूं 25 डिग्री सेल्सियस पे तो आपको 600 ओम रेजिस्टेंस की वैल्यू दिख रही होगी, ठीक है। अब ये जो वैल्यू है ना वो चेंज होती रहेगी। अब जैसे जैसे वैल्यू चेंज करोगे ना, वैल्यू कम होगी रेजिस्टेंस की तो उतना ज़्यादा करंट फ्लो करेगा और बेस वोल्टेज बढ़ता जाएगा। अब मैं क्या करता हूँ, टेम्परेचर को कम करता हूँ, 11 डिग्री, 14 डिग्री, 15 डिग्री, तो 720 ओम, 25 ओम, 22 डिग्री पे 637 ओम। जैसे मैं टेम्परेचर कम कर रहा हूँ रेजिस्टेंस की वैल्यू बढ़ जा रही है, ठीक है। और जैसे रेजिस्टेंस की वैल्यू बढ़ेगी उतना कम करंट फ्लो करेगा, ठीक है, और बेस पे करंट फ्लो ही नहीं करेगा। इसकी वजह से क्या है कि ये जो transistor की सर्किट है वो ऑन नहीं होगी, ठीक है। तो हमारे लिए क्या है कि जितना ज़्यादा हम इसको हाई टेम्परेचर पे ऑपरेट करवाएंगे उतना रेजिस्टेंस की वैल्यू कम होगी और हमारा जो transistor है वो पार्टिकुलरली काम करेगा। आपको अब यहाँ पे मैं बता दूं कि वोल्टेज डिवाइडर का सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट है। आप यहाँ पे सिंपल सा KCL KVL लगा के आप यहाँ पे वोल्टेज पता कर सकते हो कि कितना वोल्टेज बेस पे आएगा, ठीक है। अगर मैं करंट में देखूँ तो इस पे 300 मिली वोल्ट बन रहा है। अब जैसे जैसे मैं क्या करता हूँ टेम्परेचर बढ़ा रहा हूँ, देख रहे हो कि अब 400, 370 ओम, 350 ओम, उसके वजह से क्या है करंट यहाँ पे फ्लो करने लगा और वोल्टेज आप देख रहे हो कि 680 मिली वोल्ट, 685 मिली वोल्ट, जैसे 0.6 से ऊपर बढ़ा, 0.6 वोल्टेज के ऊपर बढ़ा, ये करंट फ्लो करने लगा, ठीक है। आप देख सकते हो यहाँ collector to emitter current flow करने लगी और एलईडी मेरी ग्लो करने लगी, 9.5 मिली एम्पियर का करंट फ्लो कर रहा है, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे दिख जाएगा। अब बेसिकली सर्किट का पर्पज क्या है यहाँ पे लाने का, मैं आपको बता दूँ कि मेरा कलेक्टर करंट कैसे वेरी कर रहा है, बेस करंट को वेरी कर रहे हैं, ठीक है।
ये सिंपल सा बेस्ट सर्किट आपको ये चीज़ समझाने के लिए, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ कि आपको ना अभी रेजिस्टेंस की वैल्यू कम करूंगा कम करूंगा 0.6 वोल्ट तक, इसमें क्या आएगी, कलेक्टर करंट बिल्कुल नैनो एम्पियर में रहेगा। और जैसे उसके ज़्यादा ऊपर करंट करूंगा, करंट जो है ना एक्सपोनेंशियली इंक्रीज करेगा, ठीक है। अभी क्या है मेरे पास देख सकते हो 0.8 मिली वोल्ट करके 0.18 मिली वोल्ट था। अब मैं टेम्परेचर बढ़ाऊंगा तो देखना आप रेजिस्टेंस की वैल्यू कम होगी और वोल्टेज ड्रॉप ज़्यादा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि 0.3 वोल्ट, 0.4 वोल्ट, जैसे जैसे मैं वोल्टेज बढ़ा रहा हूँ ये माइक्रो एम्पियर में करंट इंक्रीज हुआ, पहले नैनो था फिर माइक्रो हुआ, ठीक है। जैसे मैं 0.6 0.7 वोल्टेज के पास जाऊंगा, करंट मेरी ना एक्सपोनेंशियली इंक्रीज होगी, ठीक है। अभी तो देख सकते हो लीनियरली इंक्रीज कर रही है, लेकिन मैंने जैसे जैसे करंट बढ़ा रहा हूँ बढ़ा रहा हूँ बढ़ा रहा हूँ, अब देखना ये देख रहे हो मिली एम्पियर करंट में फ्लो कर गई। जैसे 0.635 के वोल्ट के ऊपर मैंने वोल्टेज यहाँ पे बेस वोल्टेज हो गया, उसके बाद ये करंट बहुत एक्सपोनेंशियली इंक्रीज कर देगी, ठीक है। तो क्या होता है कि अब इसके ऊपर जितना आप चाहे जितना वोल्टेज बढ़ा लोगे ना, अब कलेक्टर करंट वो फिक्स ही रहेगा, 9.5 मिली एम्पियर ही करंट फ्लो करेगा। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, देखो जितना भी मैं वोल्टेज बढ़ा लूँ वो करंट फिक्स होगा, क्योंकि ये सेचुरेशन रीजन में चला गया, इससे ज़्यादा करंट आप फ्लो नहीं करवा सकते, ठीक है। तो दोस्तों ये रहा पूरी जानकारी, transistor कैसे switch की तरह काम करता है, इसका एडवांटेज क्या है, सब कुछ डिटेलिंग बता दिया मैंने आपको, दो दो एग्जाम्पल लेके बता दिया, इसका एप्लीकेशन लेके बता दिया, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों आगे आने वाली वीडियो में मैं बताऊंगा कि कलेक्टर करंट जो होता है वोल्टेज से कैसे रिलेटेड होता है, उसके डिफरेंट मोड ऑफ ऑपरेशन क्या होता है, active region, saturation region, cut off region, सबके बारे में बात करेंगे, ठीक है, आगे आने वाली वीडियो में। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो please like, share and subscribe my YouTube channel electronics puzzle, और बेल आइकन को जरूर से हिट कर देना ताकि आपको कोई भी वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। पूरी डिजाइनिंग सिखाऊंगा। Thank you so much for watching this video.